हेलो दोस्तों, मैं हूं आपका Medical Dost और हमारे इस Medical Dost channel में आप सभी लोगों का एक बार से फिर से स्वागत है। तो चलिए दोस्तों, नए वीडियो की तरफ बढ़ते हैं और जानते हैं उस वीडियो के बारे में सब कुछ। तो वीडियो अच्छा लगे तो ज़रूर लाइक कर दें, दोस्तों में शेयर कर दें और इसी तरह की और भी वीडियो देखने के लिए आप हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। तो चलिए वीडियो की तरफ बढ़ते हैं।
हेलो दोस्तों, आज के वीडियो में हम MEFTAL SPAS Drops के बारे में आपको पूरी जानकारी देंगे। ये ड्रॉप किन के लिए आता है, इसके क्या-क्या फ़ायदे देखने को मिल सकते हैं, इसका सही डोज क्या है, इसके साइड इफ़ेक्ट क्या हो सकते हैं, इसकी प्राइस क्या हो सकती है, इसका कंपोजिशन क्या होता है, जानेंगे सब कुछ इस वीडियो में। तो वीडियो में अंत तक ज़रूर बने रहें। दोस्तों, MEFTAL SPAS Drops कुछ इस तरह के कागज़ के कॉटन बॉक्स में आता है, जिसमें आपको 10 एम एल दवा देखने को मिल जाती है। कंपनी पे नज़र डालें तो इसे Blue Cross Laboratories Private Limited company द्वारा इसे मार्केट में बेचा जाता है। 10 एम एल दवा की कीमत की बात करें तो इस ये आपको 45 से 50 रुपये में आपके नज़दीकी मेडिकल स्टोर पे आसानी से मिल जाता है। बात करें इसके कंपोजिशन की तो इसमें आपको निम्न साल्ट देखने को मिल जाते हैं, जो कि ईच एम एल यानी कि एक एम एल में 20 ड्रॉप्स ये दवा आती है। इसमें डाइसाइक्लोमिन हाइड्रोक्लोराइड इसमें 10 एम जी देखने को मिल जाता है। सिमेथिकोन इसमें 40 एम जी देखने को मिल जाता है। तो चलिए दोस्तों, बात कर लेते हैं इस MEFTAL SPAS Drops के फायदे के बारे में। दोस्तों, ये एक बेहतरीन एंटी स्पास्मोडिक ड्रग है, यानी कि खास तौर से ये बच्चों के लिए बनाया गया है। जो बच्चे आ, जीरो मंथ से लेकर आ, साल भर या डेढ़ साल के बच्चे हैं तो उन्हीं तरह के बच्चों में इस MEFTAL SPAS Drops का इस्तेमाल किया जाता है। दोस्तों, कई बार मैं बता दूं, बच्चे कुछ ज़्यादा दूध पी लेते हैं, जिसके चलते उन्हें बार-बार उल्टी आने लगती है, गैस बनने लगता है, पेट में अचानक तेज़ दर्द होने लगता है, जिससे बच्चा पूरे ऐंठने लगता है, रोने लगता है। दोस्तों, बच्चे ऐसे होते हैं कि वो किसी भी समस्या को बता नहीं पाते हैं। डॉक्टर अपने अनुभव के अनुसार बच्चों को ट्रीटमेंट देता है। बच्चे, डॉक्टर जान लेता है कि बच्चों को क्या-क्या परेशानी है उसकी कंडीशन को देखकर। तो MEFTAL SPAS Drops दोस्तों बच्चों के पेट दर्द और गैस की समस्या को बहुत ही शानदार तरीके से ठीक कर देता है। साथ ही दोस्तों, कई बार बच्चों में डायरिया की शिकायत हो जाती है, यानी कि उन्हें पतली दस्त बिल्कुल पानी की तरह या हरी हरी दस्त होती है, तो उन कंडीशन में भी बच्चों के पेट में गैस काफ़ी ज़्यादा बनते हैं और पेट दर्द की भी शिकायत देखने को मिल जाती है। तो उन तरह की समस्याओं को भी ठीक करने के लिए इस MEFTAL SPAS Drops का इस्तेमाल किया जाता है। साथ ही दोस्तों, छोटे बच्चों में जो बच्चे अभी 5 या 6 महीने के करीब के होते हैं, उनमें आपने देखा होगा कि आए दिन उन्हें कॉन्स्टिपेशन यानी कि कब्जियत की समस्या काफ़ी ज़्यादा देखने को मिलती है। बच्चा 3 दिन, 4 दिन, 5 दिन में एक बार मल त्याग करता है, जो कि काफ़ी सख्त होता है। कई बार बच्चे एकदम बिल्कुल गोल गोल लैटरिन करते हैं, यानी कि बिल्कुल जो बकरी की लेडी होती है उस तरह के गोल गोल लैटरिन करते हैं और उसमें कड़कपन काफ़ी ज़्यादा होती है। तो हार्ड लैटरिन की होने की वजह से आप समझ सकते हैं कि बच्चों का पेट सही तरीके से साफ नहीं हो रहा है और साफ ना होने की वजह से बच्चों के पेट में दर्द की शिकायत हो रही है, तो उन कंडीशन में भी इस ड्रॉप का इस्तेमाल किया जाता है। साथ ही दोस्तों मैं बता दूं, कई बार बच्चों में हाई क्वालिटी की एंटीबायोटिक चलती हैं या कई तरह के मल्टीविटामिन या अदर जो मेडिसिन चलती हैं, उसके चलते भी बच्चों के पेट में दर्द दर्द और गैस की शिकायत देखी जाती है, तो उन कंडीशन में भी इस MEFTAL SPAS Drops को दिया जाता है। साथ ही दोस्तों कई बार बच्चों में उल्टी की शिकायत होती है, यानी कि उन्हें बार बार मतली आती है, जिसके चलते भी उनके पेट में गैस और पेट दर्द की समस्या देखने को मिलती है, तो उन कंडीशन में भी इस दवा का इस्तेमाल किया जाता है। दोस्तों इस पैक पे क्लियर मेंशन किया गया है कि सिक्स मंथ से लेकर टू इयर्स के बच्चों में हम इसे दे सकते हैं। लेकिन दोस्तों कई बार छः महीने से नीचे के बच्चों में, जैसे कि दो या तीन महीने के बच्चों में कोलिक पेन देखने को मिल जाता है, यानी कि उनके पेट में ऐंठन मरोड़ देखने को मिल जाता है। उन कंडीशन में नॉर्मल जो गैस की दवा आती है, जैसे कि गैस्ट्रिका वगैरह, उनको देने के बाद भी बच्चों का पेट दर्द ठीक नहीं होता, तो इमरजेंसी पड़ने पे हम इसे छः महीने से नीचे के बच्चों में भी दे सकते हैं, लेकिन ज़्यादा समय तक नहीं देना होता है, एक दो दिन पिलाएं उसके बाद बंद कर दें। लेकिन छः महीने से लेकर टू इयर्स के बच्चों में ये काफ़ी सेफ है, सुरक्षित है और किसी तरह की पेट दर्द की समस्या को ये जड़ से ख़त्म कर देता है। तो दोस्तों अगर आपके घर में छोटे बच्चे हैं और पेट दर्द से काफ़ी परेशान रहते हैं, आए दिन आए दिन उनको पेट दर्द होना, गैस बनना, उल्टी जैसा होना, पेट फूलना, पेट भारी भारी रहना, गैस बार बार पास करना, तो इन तरह की समस्याएं अगर आपको देखने को मिलती है तो आप इस MEFTAL SPAS Drops को अपने नज़दीकी मेडिकल स्टोर से खरीद सकते हैं या फिर अपने नज़दीकी डॉक्टर से सलाह के अनुसार भी इस दवा के इस्तेमाल कर सकते हैं। तो ये थे दोस्तों इसके यूज़ के बारे में। अब बात कर लेते हैं दोस्तों इसके डोज के बारे में। तो दोस्तों इसे जो है छः महीने से लेकर छः महीने से लेकर साल भर के बच्चों में छः से आठ बूंद दिन भर में दो बार या तीन बार दिया जाता है। और यहीं बारह महीने से ऊपर दो साल तक के बच्चों में इसे हम आ, दस से बारह बूंद दिन भर में तीन से चार बार दे सकते हैं।
अगर छः महीने से नीचे के बच्चों में दे रहे हैं तो दोस्तों इसे हम जो है छः से छः से सात बूंद दिन भर में दो से तीन बार दे सकते हैं। लेकिन छः महीने के नीचे के बच्चों में इमरजेंसी पड़ने पर ही दें। जब गैस्ट्रिक का ड्रॉप ना काम करे, पेट दर्द की समस्या ना ठीक करे, तो उन कंडीशन में MEFTAL SPAS Drops आप दे सकते हैं। आप चाहें तो इसे अपने घरों में भी रख सकते हैं। ये इमरजेंसी में बहुत ही काम देने वाला सिरप है, ड्रॉप है, क्योंकि दोस्तों कई बार मैं बता दूं, रात बिरात बच्चों के पेट में अचानक दर्द स्टार्ट हो जाता है, पेट में ऐंठन, मरोड़, गैस की समस्या देखने को मिल जाती है। तो उस वक्त ना ही कोई मेडिकल स्टोर खुला रहता है और ना ही कोई डॉक्टर उपलब्ध रहता है, तो हम काफ़ी परेशान हो जाते हैं। तो आप इस ड्रॉप को ज़रूर रखें अगर आपके घर में छोटे बच्चे हैं तो। तो ये था दोस्तों साइड इफेक्ट की बात करें तो दोस्तों इसके निम्न साइड इफेक्ट देखने को मिल सकते हैं, जैसे कि इसके पिलाने के बाद बच्चों को नींद ज़्यादा लगना, सुस्ती लगना, इस तरह के कुछ कॉमन साइड इफेक्ट होते हैं जो कि सभी को नहीं होता। तो ये था दोस्तों MEFTAL SPAS Drops के बारे में सब कुछ। उम्मीद करता हूँ कि वीडियो आपको काफ़ी अच्छा लगा होगा। तो वीडियो को ज़रूर लाइक करें, दोस्तों में शेयर करें और इसी तरह की और भी वीडियो देखने के लिए आप हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें।